जब देवीलाल ने बंसीलाल को कमरे में कर दिया था बंद। नमस्कार, मैं हूं गौरव और आप देख रहे हैं N1 Haryana. हरियाणा गठन के एक वर्ष के बाद ही हरियाणा में दल बदल का बड़ा खेल चला। आया राम गया राम की कुख्यात सियासत ने भी तभी जन्म लिया था। यह वह दौर था जब देवीलाल मुख्यमंत्री नहीं बन सके थे, पंडित भगवत दयाल शर्मा मुख्यमंत्री बन गए थे और यही वो दौर था जब पंडित जी की कुर्सी हिचकोले खा रही थी। इसी दौर में हरियाणा विधानसभा के स्पीकर पद के लिए चुनाव हुआ। हरियाणा के एक उभरते हुए लाल को दयाल शर्मा और देवीलाल स्पीकर पद के चुनाव से दूर रखना चाहते थे। ऐसे में उस लाल को चंडीगढ़ के एमएलए फ्लैट में बंद कर दिया गया। चौधरी देवीलाल ने बंसीलाल के फ्लैट को बाहर से ताला लगा दिया और चाबी अपनी जेब में डाल ली। कमरे में जिस नौजवान को बंद किया गया था वे थे चौधरी बंसीलाल। बाद में चार बार हरियाणा के मुख्यमंत्री भी रहे, हरियाणा के निर्माता भी बने। हरियाणा के सियासी किस्सों की सीरीज में आपको बताते हैं कि आखिर देवीलाल ने बंसीलाल को कमरे में क्यों बंद कर दिया था। दरअसल फरवरी उन्नीस सौ छियासठ में हरियाणा में विधानसभा के चुनाव हुए, कांग्रेस को बहुमत मिला, पंडित भगवत दयाल शर्मा को मुख्यमंत्री बना दिया गया। राव बीरेंद्र सिंह भी मुख्यमंत्री बनने की चाहत पाले हुए थे। इस बीच विधानसभा स्पीकर के चुनाव हुए। मुख्यमंत्री शर्मा ने जींद के विधायक लाला दयान किशन को विधानसभा अध्यक्ष पद के लिए उम्मीदवार बनाया। विरोधी गुट ने बीरेंद्र सिंह को प्रत्याशी बना दिया और राव बीरेंद्र सिंह को 40 मत मिले, जबकि दया किशन को सैंतीस वोट मिले। राव को 12 कांग्रेसियों और 28 विपक्षी विधायकों का समर्थन भी मिला। विधानसभा अध्यक्ष के चुनाव में चौधरी बंसीलाल की भूमिका भी काफी विवादों में रही। वरिष्ठ पत्रकार डॉक्टर सतीश त्यागी अपनी किताब politics ऑफ चौधर में लिखते हैं कि बंसीलाल बेशक पंडित जी से जुड़े हुए थे, वहीं जाट नेता भगवत दयाल की सरकार गिराने की योजना बना रहे थे। ऐसे में पंडित जी को बंसीलाल पर भी शक था, इसलिए यह योजना बनाई गई कि विधानसभा पहुंचने से उन्हें रोका जाए ताकि चुनाव में बंसीलाल वोट न कर सकें। ऐसा हुआ भी। मतदान वाले दिन बंसीलाल को विधानसभा में पहुंचने नहीं दिया गया। इसको लेकर बड़ी दिलचस्प कहानी है। पंडित भगवत दयाल शर्मा के सुरक्षा अधिकारी रहे रिटायर्ड डीएसपी रामस्वरूप ने डॉक्टर त्यागी की किताब में उस कहानी का जिक्र किया। रामस्वरूप के अनुसार विधानसभा स्पीकर के चुनाव की तैयारी होने लगी थी तो उन्होंने मुख्यमंत्री शर्मा से कहा कि बंसीलाल नजर नहीं आ रहे थे। इस पर पंडित जी बोले कि बंसीलाल को सत्रह नंबर फ्लैट में बंद कर दिया गया है। पंडित जी ने रामस्वरूप को आदेश दिया कि चाबी देवीलाल के पास है, जाकर चाबी ले लो और बंसीलाल को ले आओ। खैर, जब रामस्वरूप देवीलाल से चाबी मांगने गए तो उन्होंने मना कर दिया। इस कहानी का जिक्र डॉक्टर हरद्वारी लाल ने भी अपनी किताब में किया है। हरद्वारी लाल ने लिखा कि बंसीलाल ने इसकी शिकायत हाउस में की थी। बंसीलाल ने कहा कि सदन से गैर हाजिर रहने के कारण उनका आर्थिक नुकसान हो गया है और उन्हें मुआवजे के तौर पर तब दो सौ रुपये भी दिए गए थे। जी हाँ, तो इस तरह से एक लाल ने दूसरे लाल को कमरे में बंद कर दिया और चाबी अपनी जेब में डाली। यह थी हमारी खास रिपोर्ट।